नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज की रेसिपी बहुत ही आसान और बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। तो यहाँ पे हमने लिया है दो कप सूजी। सूजी आप मोटी या बारीक कोई भी ले सकते हैं। इसे छान लेते हैं। इस तरह से हम छान लेंगे इसे। और यहाँ मैंने लिया है दो कप। जिस कप से मैंने सूजी लिया उसी से मैंने लिया बटर मिल्क। आप चाहें तो दही ले सकते हैं और जब आप दही लेंगे तो एक कप दही और एक कप पानी डालेंगे। मैं ये सामग्री पाँच से छः लोगों के नाश्ते के लिए बना रही हूँ तो उसी हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। इसे मिक्स कर लेते हैं और रख देते हैं थोड़ी देर ढककर रेस्ट करने के लिए, ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। इसे पंद्रह से बीस मिनट तक रेस्ट करने देते हैं। तब तक हम यहाँ पे अदरक और आठ दस लहसुन और तीन हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक लेके पानी डालकर पेस्ट पीस लेंगे। आप अदरक लहसुन का पेस्ट जो रेडीमेड आता है वो भी डाल सकते हैं। अगर लहसुन नहीं खाते तो उसे अवॉइड कर दें। और ये पेस्ट हमारा बन गया है। और यहाँ मैंने थोड़ी सी सब्ज़ियाँ ली हैं। आधा गाजर हमने लिया, एक छोटा साइज़ का शिमला मिर्च, एक प्याज और थोड़ी सी फूल गोभी हमने ली। आप चाहें तो बीन्स या हरी मटर भी इसके साथ डाल सकते हैं। तो अब सब्जियों को हम तड़के के साथ ही फ्राई करेंगे। तो बहुत थोड़े से तेल में करना है। यहाँ मैं एक टेबल स्पून तेल डालूँगी और ये तड़का तैयार करेंगे। एक चम्मच जीरा डाला हमने, एक चम्मच सरसों। आँच को थोड़ा धीमा कर देंगे और एक चम्मच हम डालेंगे उड़द की दाल। उड़द की दाल डालने से ना बहुत अच्छे से क्रंची नटीनेस स्वाद आता है और पाँच से छः मैंने करी पत्ता डाला। और ये दो तीन हरी मिर्च कटी हुई डालेंगे। हरी मिर्च बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, वरना ये कड़वी लगने लगेगी। और अब ये प्याज डालकर थोड़ी देर पकाएँगे। प्याज को हल्का सा भून लेंगे, तब हम बाकी सब्ज़ियाँ डालेंगे, क्योंकि प्याज का थोड़ा सा पानी जब सूखने लगे तब। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। प्याज हमारा हो गया तो अब ये शिमला मिर्च डालेंगे, इसे भी थोड़ी देर भूनना है। शिमला मिर्च भी हमारा रेडी हो गया तो अब हम बारी यहाँ गोभी डाल देते हैं और थोड़ी देर इसे भी भून कर फिर गाजर डालेंगे।
अब गाजर डाल देते हैं और इन्हें थोड़ी देर पकाएँगे। बहुत ज़्यादा सब्जियों को नहीं भूनना, इन्हें अच्छे से पकना नहीं है, बस भून के। अब ये सब्ज़ियाँ हमारी तैयार हो गई हैं। अब गैस को बंद कर देते हैं और इसे थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं। हम इस तड़के को एकदम से गर्म नहीं मिलाएँगे, वरना सूजी में गुठलियाँ आ जाएँगी। तो ये सूजी हमारी फूल कर थोड़ी सी ज़्यादा सूख गई है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएँगे। और ये जो हमने पेस्ट बना के रखा था अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का, उसे भी डाल देते हैं। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार रखें। तो थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे। और इसे इस तरह से थिक बैटर तैयार करेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारा बैटर रेडी है। इतना गाढ़ा हमें रखना है। और ये बाकी का हमने जो सब्ज़ियाँ और तड़का तैयार किया है, इसे डाल देंगे। तड़का कभी भी इसमें गरम नहीं मिलाना, वरना गुठलियाँ पड़ जाएँगी। और ये मैंने डाला है दो छोटे चम्मच इनो। आप खाने वाला सोडा भी डाल सकते हैं, लेकिन जब सोडा डालें तो इनो नहीं डालें। और ये इनो को हम अब मिक्स कर देंगे। और इसे बहुत ज़्यादा नहीं चला, चलाना जब इनो डाल देंगे, ताकि इसकी गैस निकल नहीं जाए। इसे हल्के से मिक्स कर देना है। अब यहाँ पे गैस पर मैं रखूँगी अपम पात्र, इसे गर्म होने देते हैं। और इसमें एक बार अच्छे से तेल लगा देते हैं। अब ये गर्म हो गया है तो अब हम थोड़ा थोड़ा बैटर इसके हर मोल्ड में डालेंगे और बहुत ज़्यादा बैटर नहीं डालना, सिर्फ मोल्ड के बराबर ही हम डालेंगे, वरना बहुत ज़्यादा फूल जाएगा। आँच को मीडियम रखेंगे और इस तरह से ढककर पकने देंगे। तो यहाँ पे हमारे अपम पलटने के लिए तैयार हो गए हैं। तो एक साइड हमारा अपम रेडी है अब ऊपर से थोड़ा एक एक बूंद हम तेल और डालेंगे ताकि जब हम पलटें तो नीचे उसमें तेल लगा रहे। और इस तरह से हम सारे अप्पे पलट कर दूसरी साइड भी पका लेंगे। ये बहुत ही कम तेल में बन जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और पता ही नहीं, लगता ही नहीं कि हमने बहुत कम तेल डाला है इसमें। अब ये दूसरी तरफ़ भी हो गए तो इन्हें हटा लेते हैं। दिख रहा है ना बहुत ही स्वादिष्ट। इधर मैं दूसरा बैच भी डाल देती हूँ। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आ रहा है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो ये दूसरा बैच बैच भी हमारा रेडी हो रहा है, इसे भी पलट कर पका लेते हैं हम। और यहाँ मैंने टमाटर और हरी धनिया की चटनी के साथ इसको सर्व किया है। सॉस से भी बच्चे बहुत पसंद करते हैं। आप नारियल की चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आ रही तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।